कोरोना के नए वेरियंट के बीच ज्वेलरी मार्केट में लगातार ग्रोथ हो रहा है लोकल के साथ साथ इंटरनेशनल मार्केट में भी ज्वेलरी के अच्छी डिमांड है यूएसे के ज्वेलरी मार्केट में 32 विस्दी वृद्धी हुई है वही local market में कारीगरू की तंगी है इसे पूरा करने के लिए सूरत Jewelry Manufacturing Association तालिम के इंदरे शुरू किये गए हैं तालिम देकर इंडिस्ट्रीज में पैदा हुई कुशल कारीगरू की कमी को दूर करने का प्रयास किये जाएगा सूरत डायमंड के कट पोलिस के साथ साथ Jewelry Manufacturing में भी बढ़ोधरी हो रही है USA, Europe, साइद, Hong Kong, चीन के मार्किट में भी सूरत में तयार हुई हीरा जुडी Jewelry की बड़ी मांग है सूरत में भी डायमंड Jewelry उत्पादों के संख्या में बढ़ोधरी हुई है Association के मुताबिक 350 से ज्यादा फैक्टरी सूरत में कारियरत है हाला कि लगातार Jewelry की मांग के बेच सूरत के Jewelry उकाईों में सीकल बरकरों की कमी है सानी अग्रणी ने बताया कि दिनो दिन फैक्टरी में एक्सपेंशन सहीत नहीं इकाईयां भी स्थापित होने की शुरुआत हो चुकी है जो और्डर पहले मुंबई चाते थे वे अब सूरत में आ रहे हैं हाल में रख डैमन की कमी के कारण शोट सप्लाई की स्थिती में के बावजुद Jewelry Manufacturing का काम रुकार नहीं है SMS किल्ड वरकरों की कमी दूर करने सरकार की युजनाओं के अधिन तालीम केंडर शुरू किये हैं जिसमें एक बेच में अभी तक 30 लोगों को तालीम दी जा रही है Jewelry Industry में काम करने के इच्छुक लोगों को निसुल को तालीम दी जा रही है